उसोस पे बरसेगी Roman Reigns और Solo Sikoa की हैवानियत। मनी इन द बैंक से पहले होने वाले आखिरी स्मैकडाउन में होगा जिमी और जय का बुरा हाल। जानेंगे सब कुछ इसी वीडियो में, तो वीडियो को पूरा जरूर देखिएगा। दोस्तों, स्मैकडाउन का अगला episode Money in the Bank premium live event से पहले होने वाला आखिरी स्मैकडाउन होगा, जहां ट्राइबल चीफ और स्ट्रीट चैंपियन का हैवानियत भरा रूप देखने मिलेगा। क्योंकि बीते स्मैकडाउन के एपिसोड में रोमन को धमकी देने के बाद शो के मेन इवेंट में उसोस ने थके हारे Solo Sikoa को मार मार कर अधमरा कर डाला। जिमी और जय ने अपने छोटे भाई पर बिल्कुल भी दया नहीं दिखाई, उल्टा ये दोनों सिकोआ की बुरी हालत देखकर हंस रहे थे। लेकिन उसोस ये भूल गए कि जब Roman Reigns और Solo Sikoa अपनी हैवानियत दिखाएंगे तो उनका क्या हाल होगा। नेक्स्ट स्मैकडाउन के एपिसोड में ट्राइबल चीफ का आना 100% पक्का है। मतलब पिछले हफ्ते की तरह इस बार Solo Sikoa अकेला नहीं होगा, बल्कि उनका साथ देने के लिए Roman Reigns भी मौजूद होंगे। उसोस ने अब तक दो बार ट्राइबल चीफ और स्ट्रीट चैंप को अपना शिकार बनाया, लेकिन बदले में सोलो और रोमन अब तक उसोस का एक बाल तक बांका नहीं कर पाए। इसलिए स्मैकडाउन के अगले एपिसोड में ट्राइबल चीफ बातचीत नहीं बल्कि सीधा मारपीट से काम लेंगे, क्योंकि अब पानी सर से ऊपर जा चुका है और रोमन की बहुत ज्यादा बेइज्जती भी होती जा रही है। जवाब देने का समय आ चुका है और ट्राइबल चीफ सीधा एक्शन के मूड में दिखाई देंगे। ऐसे में जब उनका उसोस से सामना होगा तो वो अपने भाई Solo Sikoa के साथ मिलकर सीधा जिमी और जय से भिड़ जाएंगे। इस तरह के नेक्स्ट स्मैकडाउन के एपिसोड में ब्लड लाइन के इन चारों भाइयों के बीच खतरनाक ब्रॉल देखने मिलेगी, जहां Roman Reigns और Solo Sikoa मिलकर गद्दार उसोस को बुरी तरह तबाह कर डालेंगे। मतलब मनी इन द बैंक से पहले ट्राइबल चीफ और उनके छोटे भाई का पलड़ा जिमी और जय पर भारी दिखाई देगा। लेकिन आप ब्लड लाइन सिविल वॉर में किस टीम का साथ देंगे, टीम रोमन या टीम उसोस? कमेंट करके जरूर बताइएगा। Believe in God and thanks for watching.